Good morning students. Evs पाठ-2 नेहा का जन्मदिन। बच्चों, जो आपको ये चित्र दिखाई दे रहा है, इसमें क्या हो रहा है? बिल्कुल सही, इसमें एक लड़की का जन्मदिन मनाया जा रहा है और वही पाठ का नाम भी है, नेहा का जन्मदिन। ये नेहा के जन्मदिन के बारे में पढ़ते हैं। आज नेहा का जन्मदिन है। उसके घर में खुशी का माहौल है। नेहा की नीतू दीदी और गोपाल भैया ने घर को गुब्बारों और कागज़ की फरियों से सजाया है। शाम को नेहा के मित्र पिंकी, चीनू, मीनू, टिली, निधि और सोनू उसके घर आए। सब नेहा के लिए उपहार लाए। सबने नेहा को जन्मदिन की बधाई दी। तभी नेहा ने देखा कि पड़ोस से ज्योति और उसके विनय भैया भी आए हैं। विनय भैया काला चश्मा पहने हुए थे। उसके हाथ में सफ़ेद रंग की एक छड़ी थी। ज्योति ने बताया कि विनय भैया की आवाज़ बहुत सुरीली है। यह जानकर वहाँ सभी लोगों ने विनय को एक गाना गाने को कहा। उनका गाना सुनकर वहाँ उपस्थित लोगों ने खूब तालियाँ बजाई। सोचो और लिखो, तुम्हारा जन्मदिन कब आता है? तारीख और महीने का नाम लिखो। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको अपना जन्मदिन लिखना है कि कौन से महीने और कौन सी तारीख को आता है। जैसे मेरा जन्मदिन दिसंबर में 26 तारीख को होता है। तुम अपना जन्मदिन कैसे मनाते हो? आप यहाँ पर लिख सकते हो कि मैं अपना जन्मदिन बड़ी धूमधाम और खुशी से मनाता हूँ। परिवार के सभी सदस्य इकट्ठे होते हैं और अलग-अलग तरह के पकवान बनते हैं, केक काटा जाता है और घर को गुब्बारों और फरियों से सजाया जाता है। जन्मदिन पर किस किस को बुलाते हो? आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि जन्मदिन पर मैं अपनी बुआ, मामा यानी कि रिश्तेदारों को बुलाता हूँ और अपने दोस्तों को बुलाता हूँ। सुनो और पहचानो। गोपाल ने बच्चों से कहा, आओ एक खेल खेलते हैं। इस खेल में आंखों पर पट्टी बांधकर आवाज़ों को पहचानना है। नीतू दीदी घुंघरू, घंटी, गुब्बारे वाली पीपनी, बांसुरी आदि कुछ वस्तुएं लाई और मेज पर रख दी। खेल शुरू होने पर सबसे पहले टीलू की आंखों पर पट्टी बांधी गई। गोपाल ने घंटी बजाई और पूछा, बताओ यह किस चीज़ की आवाज़ है? टीलू बोला, यह तो घंटी की आवाज़ है। तभी सब एक साथ बोले, बिल्कुल ठीक। उसके बाद चीनू की आंखों पर पट्टी बांधी गई। गोपाल ने एक और चीज़ बजाई। चीनू बोली, यह तो मोबाइल मोबाइल की रिंगटोन है। विनय झट से बोला, रिंगटोन नहीं, यह तो घुंघरुओं की आवाज़ है।
इसी समय सबको एक मीठी धुन सुनाई दी। वाह, यह तो बांसुरी की आवाज़ है, सोनू बोला। तभी रसोई घर से बर्तन गिरने की आवाज़ आई। गोपाल ने पूछा, बताओ यह किस बर्तन की आवाज़ है? निधि और टीलू एक साथ बोले, यह गिलास के गिरने की आवाज़ है। गोपाल ने कहा, सही पहचाना। स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर एक टेबल दी गई है जिसमें कुछ वस्तुओं के नाम हैं और उनकी हमें आवाज़ लिखनी है। जैसे घुंघरू की आवाज़ क्या होती है? छन छन। और घंटी की टन टन, है ना? चूड़ियाँ खन खन, नल से टपकता पानी टप टप, साइकिल की घंटी टन टन, रेल का इंजन छुक छुक, ढोलक ढम ढम, टेलीफोन ट्रिन ट्रिन। तुम बिना देखे किन पशु पक्षियों को उनकी आवाज़ों से पहचान सकते हो? बच्चों बताओ, क्या आप कुत्ते को, चिड़िया को, मोर को, तोते को, गाय को, शेर को और कौए को, इनको उनकी आवाज़ों से पहचान सकते हो? यदि हाँ तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, मैं कुत्ते को, मोर को, तोते को, शेर को, हाथी को, गाय को, चिड़िया को उनकी आवाज़ों से पहचान सकता हूँ। और भी जिन पशु पक्षियों को आप पहचान सकते हैं यहाँ पर लिख सकते हो। खुशबू आए मन ललचाए। नीतू दीदी ने कहा कि खाना तैयार हो गया है। वह खाना मेज पर लगा रही थी। उसकी चूड़ियों की खन खन की आवाज़ अच्छी लग रही थी। विनय भैया बोले, वाह दीदी, यह खन खन की आवाज़ तो आपकी चूड़ियों से आ रही है। दीदी बोली, विनय खूब पहचाना तुमने। खाने में बहुत सी चीज़ें थीं, उनसे खुशबू आ रही थी। ज्योति ने कहा, दीदी आपने हलवा बनाया है क्या? नेहा ने कहा, हाँ, लेकिन तुमने कैसे जाना? ज्योति बोली, हलवे की बहुत अच्छी खुशबू जो आ रही है। पिंकी ने कहा, सूंघने की बात पर याद आया कि हमारा मोगली भी सब चीज़ों को सूंघ कर पहचान लेता है। पिंकी के प्यारे पालतू कुत्ते का नाम मोगली है। मोगली ऐसा मासूम जानवर है जो बिना बोले अपनी भावनाओं को व्यक्त करता है। अब बताओ, मोगली और किस किस चीज़ को सूंघ कर पहचानता होगा? बच्चों, आपको पता है, कुत्ता परिवार के सदस्यों और अनजान सदस्यों में अंतर महसूस करता है। वो पहचान लेता है कि कौन परिवार से है और कौन अनजान है, और वो सभी वस्तुओं को सूंघ कर पहचान सकता है।
क्या तुम्हारे पास कोई भी पालतू पशु है? तुम उसे किस नाम से बुलाते हो? बच्चों, क्या तुम्हारे पास कोई पालतू पशु है? आपको यहाँ पर बताना है और उसका नाम भी। जैसे मेरे पास एक डॉगी है तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगी कि हाँ मेरे पास एक पालतू कुत्ता है, मैं उसे टॉमी नाम से बुलाती हूँ। जब उसे भूख लगती है तो वह कैसे बताता है? तो वह मेरे पास आकर पूंछ हिलाता है और विशेष आवाज़ निकालता है, एक अलग तरह की आवाज़ निकालता है। वह तुम्हारे प्रति प्यार कैसे दर्शाता है? वह पूंछ हिलाते हुए मेरे साथ खेलता रहता है। जब तुम बाहर से घर आते हो तो वह क्या करता है? तो वह पूंछ हिलाता है और मेरे पास आने की कोशिश करता है। जब घर के दरवाजे पर कोई अजनबी आता है तो उसका बर्ताव कैसा होता है? तो वह भौंकने लगता है है ना? बच्चों ने एक साथ बैठकर खाने का आनंद लिया। अंत में सबने एक एक रसगुल्ला खाया। स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। आगे का पाठ हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then stay home, stay safe. घर पर रहकर अच्छे से पढ़िए और अपने माता पिता का कहना मानिए।